हर हर महादेव काशी के उन्य धर्ती के आप सब उन्यात्मा लोगन के प्रणाम हो सावन महिना चल रहा है ऐसे में बाबा के चर्णों में आने का मन हर किसी को करता है लेकिन जब बाबा की नगरी के लोगों से रूबरू होने का मोका मिला है तो ऐसा लगता है कि आज मेरे लिए एक दर्शन करने का सवभाग्य प्राप्त हुआ है सबसे पहले तो आप सभी को भगवान भोले नाथ के इस प्रिय महिने की बहुत बहुत शुक्कामना है ये भगवान भोगल भोले नाथ के आई अशिरवाद है कि कुरोना के इस संगटकाल में भी हमारी काशी उमीद से भरी हुई है उत्साह से भरी हुई है ये सही है कि लोग बाबा विश्वना दाम इन दिनों नहीं जा पा रहे हैं और वो भी सावन में न जाना पाना तो आपकी पीडा में समझ सकता हूँ ये भी सही है कि मानस मंदीर हो दुरगा कुंड हो संकट मोचन में सावन का मेल्या सब कुछ स्थगीत हो गया है नहीं लग पा रहा है लेकिन ये भी सही है कि इस अभूत्पुर्वा संकट के समय में और मेरी काशिय हमारी काशिय में इस अभूत्पुर्वा संकट का डटकर मुकावला किया है आज का एक आरकम भी तो इसी की एक कड़ी है कितनी ही बड़ी आपदा क्यों नहो किसी को काशि के लोगों की जीवडता का कोई मुकावला नहीं कर सकता जो शहर दुनिया को गती देता हो उसको सामने कोरोना क्या चीज है यह आपने दिखा दिया है मुझे बताया गया है कि कोरोना के काशि की जो विशेशता है इस कोरोना की कारण काशि में चाय की अडियां वो भी सुनी हो गई है तब डीजिटल अडि शुरू हो गई है अलग अलग छेत्र की विव्यूतियों ने अडि परंपरा को तो जिवन्त किया है यहां की जिस संगीत परंपरा को बिस्मिल्ला खां जी गिरिजा देवी जी हिरालाल यादव जी जैसे महान साधकों ने समृद्द किया उसको आज काशि के संभानित कलाकार नई पिड़ी के कलाकार आगे बढ़ा रहे है इस तरह क्याने एक काम पिछले 3-4 काशि में निरंतर हुए है इस दोरान भी में लगातार योगी जीजे संपर्भ मैं रहता था सरकार के अलग-अलग लोगों سے संपर्भ मैं रहता था काशि से जो खबरे मेरे पास आती थी उस में क्या करना क्या नहीं करना लगातार सबसे बात करता था, और आप मेंसे भी कई लोग हैं, बनारस में कई लोगों से मैं regularly फोन पर बात करता था, सुक्दूग पुछता था, जानकारिया लेता था, फिडबेग लिया करता था, और उसमेंसे कुछ इसी कारकम में भी मुझे पका भरुचा है कि हाँ बैटे होंगे जिनसे कभी मेरी फोन पर बात भी हुई होगी संक्रमन को रोकने के लिए कौन क्या कदम उठा रहा है अस्पतालों की सिती क्या है यहां क्या व्यवस्थाएं की जा रही है क्वारंटीन को लेकर के क्या हो रहा है बाहर से आये स्रमिक साथ्यों के लिए हम कितने प्रबंद कर पा रहे हैं यह सारी जानका रिया मैं बिलकुल लगाता लेता रहता था साथ्यों हमारी काशी में बाबा विश्वनात और मा अनपुर्णा दोनों विरात्ते और पुरानी मान्यता है कि एक समय महादेव ने खुद मा अनपुर्णा से बिख्षा मांगी थी तबी से काशी पर ये विशेश आशिरवाद रहा है कि यहां कोई भूखा नहीं सोएगा मा अनपुर्णा और बाबा विश्वनात सब के सब के खाने का इंतजाम कर देंगे आप सभी के लिए तमाम संगठुनों के लिए हम सभी के लिए ये बहुत सोभागे की बात है कि इस बार गरीबों की सेवा का माध्यम भगवान ने हम सब को बनाया है विशेश कर आप सब को बनाया है एक तरह से आप सभी मा अनपुर्णा और बाबा विश्वनात के दूत बनकर हर जरूरत मद्न तक पहुँचे हैं इतने कम समय में फूड हेल्प लाइन हो कॉम्यूनिटी कीचन का व्यापक नेटवर्क तयार करना हेल्प लाइन विश्शित करना डेटेया साइंस की आधुनिक विज्ञान टेक्नोलोजी की मदर लेना वारानसी स्मार्ट सिटी के कंट्रोल एवं कमांड सेंटर का इस सेवा के काम में भरपूर इस्तिमाल करना यानि हर स्तर पर सभी ने गरीबों की मदद के लिए पूरी क्षमता से काम किया और मैं ये भी बता दूँ हमारे देश में कोई सेवा भाव ये नई बात नहीं है हमारे संस्कारों में है लेकिन इस बार का जो सेवा कारिय है वो सामान्य सेवा कारिय नहीं है यहां सिरफ किसी दुखी के आंखू आंसू पहुंचना किसी गरीब के खाना देना इतना नहीं था इसमें एक प्रकार से कॉरोना जैसिस बिमारी को गले लगाना इसका रिस्क भी था कहिए कॉरोना हमारे गले पड़ जाएगा तो और इसलिए सेवा के साथ साथ त्याग और बलीदान की तैयारी का भाव भी था और इसलिए हिंदुस्तान के हर कोने में जिन जिन लोगों ने इस कॉरोना के संकट में काम किया है वो सामान्य काम नहीं है सिरफ अपनी जिम्मेवारी निभाई ऐसा नहीं है एक भय था एक डर था एक संकट सामने था और सामने जाना स्विच्छा से जाना ये सेवा का एक नया रूप है जी और मुझे बताया गया है कि जिला प्रशासन के पास बोजन बाटने के लिए अपनी गाड़िया कम पड़ गई तो डांक विभाग ने खाली पड़ी अपनी पोस्टल बैन इस काम में लगा दी सोचिए सरकारों की प्रशासन की छबी तो यही रही है कि पहले हर काम को मना किया जाता है यह तो मेरा डिपार्टमेंट है तुम को तुम्हे कौन दूँगा मुझे तो यह करना है तुम क्यों न होते हो यह वो ता था लेकिन यहां हमने देखा है कि आगे बढ़ करके एक दूसरे की मदद की गई इसी एक जूटता इसी सामुटता ने हमारी काशी को और भव्य बना दिया है ऐसी मानविय ववस्था के लिए यहां का प्रशासन हो गायत्री परिवार रचनात्मक्ट ट्रस्ट हो राष्ट्रिय रोटी बैंक हो भारत सेवासरम संग हो हमारे सिंदी स्वाज के भाई बहन हो भगवान अवदूद राम कुष्ट सेवासरम सर्विस्वरी समू हो बैंकों से जुड़े लोग कोट पेंट टाई छोड़कर के गली मोहले में गरीब के दरवाजे खड़े हो जाए तमाम व्यापारी एसोशेशन्स और हमारे अनवर जी तो कितना बढ़िया तरीके से अनवर एहमद जी ने बताया ऐसे कितने अंगनीत लोग और मैं तो अभी सिर्फ पांच साथ लोगों से बात कर पाया हूँ लेकिन ऐसे हज़ारों लोगों ने काशी के गवरों को बढ़ाया है सेंकड़ों संस्थाओं ने अपने आपको खपा दिया है सबसे मैं बात नहीं कर पाया हूँ लेकिन मैं हर किसी के काम को आज नमन करता हूँ इसमें जुड़े हुए हर व्यक्ति को मैं प्रणाम करता हूँ और जब मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ तब सिर्फ जानकारी नहीं ले रहा हूँ मैं आपसे प्रेरना ले रहा हूँ अधिक काम करने के लिए आप जैसे लोगों ने इस संकड में काम किये इनके आशिरवार ले रहा हूँ और मेरी प्रातना है कि बाबा और मा अन्नपुर्णामय आपको और सामर्थ दे और शक्ति दे साथियों कोरोना के इस संकड कालने दुनिया के सोचने, समझने, काम काच करने, खाने पीने सब के तोर तरीके पुरी तरह से बदल दिये है और जिस प्रकार से आपने सेवा कियों और सेवा का समाज जीवन पे बड़ा प्रभाव होता है मैं बच्वन में सुना करता था कि एक सोनार, उसको छोटा मुटा अपने घर में सोनार के नाते वो अपने घर में काम करते थी और कुछ परिवारों के लिए सोने की चीजे बनाना वगेर अपना चलता था लेकिन उस महाशई की एक आदत थी वे बाजार से दातुन खरीते थे सुबह में हम पहले की जमाने में आज ब्रश उप जो करते पहले दातुन करते थे और वो अस्पतान में जा करके वो जो मरीज होता था उसके जो रिस्तेदार होते थे उतनी संख्या गिन करके हर दिन शाम को उनको दातुन दे करके आते थे यही काम करते थे और दिन भर अपना सोनार का काम करते थे आप हरान हो जाएंगे एक सोनार के रूप में अपने काम के साथ ये दातुन लोकों को मदद करने का उन्होंने छोटा सा अपने आदत बना थी उस पूरे इलाके में उनकी इतनी छबी थी उनके सेवाभाव की इतनी चर्चा थी कि सोने का काम कराने के लिए लोग कहता है अरे भाई ये तो सेवाभावी है उन्हीं क्या सोने का काम करवाएंगे याने करते थे वो सेवा लेकिन अपने आप उनकी एक विश्वस लेता बनी थी उनके अपने के सोने के काम को हर पडिवार के वो विश्वस्त वक्ति बन चुके थे यानि हमारा समाज ऐसा है सेवा भाव को सिरब कुछ पाया, कुछ मिला उतने से नहीं उससे भी बहुत अधिक भाव से देखता है और जो सेवा लेता है वो भी मन में ठान लेता है कि जब मौका मिलेगा वो भी किसी की मदद करेगा यह चक्र चलता रहता है और यही तो समाज को प्रेना देता है आपने सुना होगा सो साल पहले ऐसी ही बनायनक महामारी हुई थी अब सो साल के बाद यह हुई है और कहते हैं कि तब भारत में इतनी जनसें क्या नहीं थी कम लोग थे लेकिन उस समय भी उस महामारी में दुनिया में जो सबसे ज़्यादा लोग मर गए उन में से हमारा हिंदुस्तान भी था करोड़ों लोग मर गए थे और इसलिए जब इस बार महामरी आई तो सारे दुनिया भारत का नाम लेते ही उनको डर लगता था उनको लगता था भाई सो साल पहले भारत के कारण इतनी बड़ी बरबादी हुई थी भारत में इतने लोग मर गए थे और आज भारत की इतनी आबादी हैं इतनी चुनोतियां हैं बड़े-बड़े एक्सपर्ट ये कह रहे थे और भारत पर सवाल खड़ा करने लगे थे कि इस बार भी हारत बिगड़ जाएगा लेकिन क्या स्थिती बने आपने देखा होगा 23-24 करोड के आबादी वाले हमारा उत्तर प्रदेश और उसके लिए तो लोगों को धेर सारी शंका कुशंकाए भी थी कि ये कैसे बचेगा कोई कहता था कि यूपी में गरीबी बहुत है यहां बाहर काम करने गए समीक कामगार साथी बहुत है वो दोगज की दूरी का पानन कैसे कर पाएंगे वो कोरोना से नहीं तो भूख से मर जाएंगे लेकिन आपके सैयोग ने उत्तर प्रदेश के लोकों के परिश्रम ने पराक्रम ने सारी आशंकाओं को द्वस्त कर दिया साथियों ब्राजिल जैसे बड़े देश में जिसकी आबादी करीब 24 करोड है वहाँ यह उत्तर प्रदेश जितना ही बड़ा है वहाँ करोना से 65 हजार से जादा लोकों की दुखत मुत्य हुई है 65 हजार लेकिन उतनी ही आबादी वाले हमारे यूपी में करीब करीब 800 लोगों की मुर्तिव करोणा से हुई है यानि यूपी में करोणा से हजारों जिंदगिया जिसकी मरने की संभावना दिखाई जाती थी उसको बचाई गई है बचा लिया गया है आस्तिती ये है कि उत्तरपदेश्ट ने न सिर्फ संकरमन की गति को काबू में किया हुआ है बलकि जिने कोरोणा हुआ है वो भी तेजी से रीकवर हो रहे ठीक हो रहे हैं और इसकी बहुत बड़ी बज़र आप जैसे अनेक महनभोव की जागरूपता सेवाभाव सक्रियता आप जैसे सामाजी धार्मिक और परुपकारी संगठनों का ये जो सेवाभाव है आपका ये जो संकल्प है आपके संस्कार है जिसने इस कठीन समय से कठीन से कठीन दोर में समाज के हर व्यक्ति को कोरोना के खिलाब लड़ाई लड़ने की तांकत दी है बहुत बड़ी मदद की है साथियों हम तो काशी वासी है और कबिरदाजी ने कहा है कबिरदाजी ने कहा है सेवक फल मांगे नहीं सेव करे दिन रात सेवा करने वाला सेवा का फ़ल नहीं मांगता है दिन रात निश्वार्थ भाव से सेवा करता है दूसरों की निश्वार्थ सेवा के हमारे यही संसकार है जो इस मुश्किल समय में देश वास्यों के काम आ रहे हैं इसी भावना के साथ केंद्र सरकार ने भी निरंतर प्रयास किया है कि करोना काल के इस समय में सामान ने जन की पीड़ा को साजा किया जाए उसको कम करने के लिए लगातार कोशिश की जाए गरीब को राशन मिले उसकी जेब में कुछ रुपिय रहे उसके पास रोजगार हो और वो अपने काम के ले रण ले सके इन सभी बातों पर ध्यान दिया है साथियों आज भारत में असी करोड से जादा लोगों को मुप्त राशन दिया जा रहा है इसका बहुत बड़ा लाब मनारस के भी गरीबों को स्रमिकों को हो रहा है आप कल्पना कर सकते हैं कि भारत अमेरिका से भी दो गुनी आबादी से यहने अमेरिका की जो टोटल जनसंग है उससे डबल लोगों को एक पैसा लिए बिना उनका भरन पोशन कर रहा है और अब तो इस योजना को नवंबर अंत तक यानि दिपावली और छटपुजा यानि तीस नवंबर तक इसको बढ़ा दिया गया है हमारी कोशिच यही है कि किसी गरीब को त्योहारों के समय में खाने पिने की कमी ना हो खाने के साथ साथ लोगडाउन के कारण गरीब को खाना पकाने के लिए इंधन की दिकत ना हो इसके लिए उजवला योजना के लाभार्थियों को पिछले तीन महेने से मुप्त गैस सिलिंडर दिया जा रहा है साथियों गरीबों के जनदन खाते में हजारों करोर रुपे जबा कराना हो या फिर गरीबों के स्रमीकों के रोजगार की चिंता छोटे उद्योगों को रहेडी ठेला लागाने वालों को आसान रण अपलब्द कराना हो या खेती, पशुपालन, मचली पालन और दुसरे कामों के लिए अइतियासिक फैस्क ले और सरकार ने लगातार काम किया है कुछ दिन पहले ही 20,000 करोर रुपे की मत्स संपदा योजना को भी मंजुरी दी गई है इसका लाब भी इस खेत्र के मचली पालकों को होगा इसके अलाबा यहाँ यूपी में कुछ दिन पहले ही रोजगार और स्वरोजगार के लिए एक और विशे सा भ्यान चलाया गया है इसके तहर हमारे जो हस्तसिल्पी हैं, बुनकर है, दूसरे कारिकर है या फिर दूसरे राज्यों से जो भी स्रविक साथी गाव लोटे हैं ऐसे लाखों कामगारों के लिए रोजगार की व्यवस्ता की गई है साथियों, कोरोना की यह आपदा इतनी बड़ी है कि इससे निपटने के लिए लगातार काम हमें करना ही होगा हम संतोष मान करके बैट नहीं सकते हैं हमारे बुनकर भाई वहन हो नाव चलाने वाले हमारे साथी हो व्यापारी, कारोबारी हो सभी को मैं आस्वस्त करना चाहता हूँ कि हमारा निरंतर प्यास है कि सभी को कम से कम दिक्कत हो और बनारस भी आगे बढ़ता ही रहे मैंने कुछ दिन पहले ही बनारस के विकास कारियों को लेकर प्रशासन से शहर के हमारे विधायकों से भी टेक्नोलोजी के मादम से लंबी मुलाकात की थी बहुत डीटेल में बाच्चित की थी एक एक चीज को मैंने टेक्नोलोजी और ड्रॉन की पद्दती से मोनिटर किया था इसमें सडकों, बिजली, पानी होत इसमें तमाम प्रोजेक के साथ साथ बाबा विश्वनाथ धाम प्रोजेक के स्थिति को लेकर भी विस्तृत जानकारी मुझे दी गई थी मैंने आवश्यक सुचनाय भी दी थी कुछ रुकावटे दे होती है तो उसको दूर करने के लिए जहां जहां कहना था वहां भी कहा था इस समय काशी में ही लगबग आठ हजार करोड रुपिय के अलग-अलग प्रोजेक्स पर काम तेजी से चल रहा है आठ हजार करोड रुपिय के काम याने अनेक लोगों को रोजी-रोटी मिलती है जब स्थितिया सामान्य होगी तो काशी में पुरानी रौनक भी उतनी ही तेजी से लौटेगी इसके लिए हमें अभी से तैयारी भी करनी है और इसलिए ही तुरिजम से जुड़े सभी प्रोजेक्स जैसे कुरूज टुरिजम लाइट अंड साउंड शो दसास्व मेग घाट उसका पुनरुदार गंगा आरती के लिए आडियो वीडियो स्क्रीन लगाने का काम घाटो पर और भी व्यवस्ता प्रबंधन का काम ऐसे हर प्रोजेक्स को तेजी से पूरा करने पर ध्यान दिया जा रहा है साथियों आने वाले समय में काशी को आत्मा निर्भर भारत अभ्यान का भी एक बड़ा केंद्र बनते हुए हम सभी देखना चाहते हैं और यह हम सब की जिम्मेवारी भी है सरकार के हाल के फैंसलों के बाद यहां के साडियां यहां के दूसरे हस्त सिल्प के लिए यहां के डेरी मच्य पालन और मदमखी पालन के वेवसाय के लिए नई संभावनों के द्वार खुलेंगे बीवैक्स की बहुत अधिक निवान दुनिया में है इसको पूरा करने का प्रयास हम कर सकते हैं मैं किसानों से युवासातियों से भी यह आगर करूंगा कि इस प्रकार के वेवसाय में बढ़ चड़कर के भागीदारी सुनिस्चित करें हम सभी के प्रयासों से हमारी काशी भारत के एक बड़े एक्सपोर्ड हब के रूप में विक्सित हो सकती है और हमें करना चाहिए काशी को हम आत्मन निर्भर भारत भ्यान की प्रेरक्स थली के रूप में भी विक्सित करें स्थापित करें साथियो मुझे अच्छा लगा आज आप सब के दर्शन करने का मोका मिला और काशी वासियों के सावन महिने में दर्शन होना अपने आप में सहवाग्य होता है और आपने जिस प्रकार से सेवा भाव से काम किया है अभी भी जिस लगन के साथ आप लोग कर रहे हैं मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं परोपकार के सेवा भाव के अपने काम में आपने सब को प्रेणा दी है, आगे भी प्रेणा देते रहेंगे लेकिन हाँ, एक बात हमें बार बार करनी है हर किसी से करनी है, खुद से भी करनी है हम सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ती चाहते हैं, उसको छोड़ना नहीं है अब रास्तों पर थूखना और उसमें भी हमारा बनारसी पान हमने आदत बदलनी पड़ेगी दूसरा, दोगज की दुरी, गमचे या फेस, मास और हाल दुलने की आदत को न हमें छोड़ना है, न किसी को छोड़ने देना है अब इसको हमारे संस्कार बना देना है, स्वभाव बना देना है बाबा विश्वनात और गंगा महिया का आशिरवात हम सभी पर बना रहें इसी कामड़ा के साथ मैं मेरी वानी को विराम देता हूँ और फिर से एक बार आपकी इस महान कार्य को प्रणाम करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद हर हर महदेव